जय हिंद। इस लेक्चर में आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले आज आप लोगों को ये जानकारी मैं दे देता हूँ। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, यह क्लास ट्वेल्व की बुक है, मैथमेटिक्स है, और यह आपका RS Aggarwal की बुक है। और इस बुक में अभी हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को बना रहे हैं। तो आज जो हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने वाले हैं, डिफ्रेंशिएशन का देखने वाले हैं। हालांकि डिफ्रेंशिएशन में जितने भी एक्सरसाइज हैं और इसके एक्सरसाइज के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ऑलरेडी किया जा चुका है, और हर एक चैप्टर, हर एक एक्सरसाइज के लिए आप लोगों को वीडियो अवेलेबल है इस चैनल पर। और अगर आप घर बैठे चाहें तो इसको बना सकते हैं। जब डिफ्रेंशिएशन से आप आगे बढ़ते हैं तो आपको एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव मिलता है, और एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के लास्ट में जब आप आते हैं तो यहाँ पर कुछ आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का कलेक्शन मिलता है, यानी कि यह आपका एमसीक्यू है, यानी इसमें ऑप्शन दिए गए हैं और ये क्वेश्चन आपका दिया गया है। तो ये सारे क्वेश्चन जो मैं सॉल्व कर रहा हूँ ये वैसे बच्चों के लिए बहुत ही उपयोगी हैं जो कि झारखंड बोर्ड के हो या तो बिहार बोर्ड के हो। तो बिहार बोर्ड में तो जान ही रहे हैं कि 50 क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव का जवाब देना है, जबकि 100 क्वेश्चन आपका ऑब्जेक्टिव उसमें पूछा जाएगा। तो आइए अब हम लोग शुरू करते हैं। इसके बाद एक एक क्वेश्चन को बारी बारी से हम उठाएंगे। मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा दूँ कि ये जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन नंबर वन से लेकर टेन तक के क्वेश्चन को हम लोग इस लेक्चर में सॉल्व करने जा रहे हैं। और इस सारे क्वेश्चन को ठीक तरह से समझने के लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि आपके पास बुक रहना चाहिए। अगर आपके पास बुक है तो आपको समझने में और भी मज़ा आएगा। और मैं आपको बता दूं कि इसके सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का फिगर जो है आप लोगों को स्क्रीन पे मैं एक साथ दिखा देता हूं, और फिर उसके बाद मैं सभी क्वेश्चन को बारी-बारी से लिखते जाऊंगा और सॉल्व करते जाऊंगा। उसके बाद जो भी ऑप्शन, जो भी हमारा सॉल्यूशन होकर आंसर निकलेगा वही आप ऑप्शन में मिला के देख सकते हैं, और मैं बताऊँगा भी कि ये ऑप्शन है आपका। तो आइए अब हम लोग शुरू करते हैं।
ये सारे प्रॉब्लम को आप लोग देख ले, इन्हीं प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको मिलने वाला है। और हाँ, मैं बता दूं कि इस प्रॉब्लम को सिर्फ लिखा जाएगा, इसके चारों ऑप्शन को आगे नहीं लिखा जाएगा, इसलिए आप ध्यानपूर्वक इसे देख लें।
तो अभी जो आपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखा, इसमें सारे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको लॉगरिथम का रूल पता होना चाहिए। यानी कि आपने पढ़ा होगा derivative using logarithms, derivative using logarithm. तो ये ये जो टॉपिक है आपका, ऑलरेडी मेरा इस पर वीडियो बना हुआ है, आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाके ढूंढ सकते हैं। और यहाँ हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में जो भी लॉगरिथम का रूल आएगा उसको हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे और सॉल्व करते चले जाएंगे। तो यहाँ पर इस ऑब्जेक्टिव के कलेक्शन में हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है y equal to to पर पावर x।
तब इस यहाँ पर आपको निकालना है d y by d x. तो ये जो है आपका फॉर्मूला पर आधारित प्रॉब्लम है। अगर आपको डेरिवेटिव निकालना हो a to the power x का, तो ये a to the power x into log a होता है और यहाँ ए के जगह पे आपका टू आ गया, तो इसलिए इसका जो डेरिवेटिव हो जाएगा ये टू पर power x into log two हो जाएगा। अगर आप इसके ऑप्शन को देखते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है आपका सही ऑप्शन मिलता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू जो है आपका y equal to log, यहाँ पर बेस टेन एक्स दिया गया है और इसमें आपको निकालना है d y by d x. तो इसको सॉल्व करने से पहले दो गो नियम समझ लीजिए लॉगरिथम का। तो पहला नियम क्या है कि लॉग बेस ए और बी रहे आपका, तो कोई एक तीसरा नंबर लेकर, जैसे सी को हम लिए, तो इसको लेकर हम इस तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। बेस तो ए रहेगा ही, यहाँ पर हम सी लिए, अब फिर उसके बाद ये सी जो है इसका बेस बन जाएगा और इसके बी को हम लोग बी को यहाँ पे लिख सकते हैं। अब इसी तरह से सी डी ई कोई भी नंबर रहे तो इसमें इसी वे में इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। एक के लिए हम इस तरह से लेंगे तो दूसरे की स्थिति में हम लोग उसको बेस बना देंगे। तो यहाँ पर हम y को जैसे देखिए log ten है आपका, इसके लिए हम एक e कोई नंबर सोचते हैं और फिर उसके बाद e को जो है हम लोग बेस कह देंगे और फिर यहाँ पर x हो जाएगा। और एक बात ध्यान रखिए कि इस चैप्टर में जितने भी लॉगरिथमिक का प्रॉब्लम आप बना रहे हैं उसमें सभी का बेस ई ही होता है और इस ई बेस को लिखा नहीं जाता है। तो इसके लिए हम सिर्फ अगर log ten ई लिख दें इंटू लॉग एक्स लिख दें तो यह भी हमारा यहाँ अंडरस्टूड है कि इसका बेस जो है आपका ई दिया गया है। अब d y by d x अगर आपको निकालना है तो यह लॉग टेन ई जो है आपका कांस्टेंट है, क्योंकि ई का जो वैल्यू होता है 2.03 समथिंग इसी तरह से कुछ होता है। यह ई भी कांस्टेंट है और ये पूरे वैल्यू जो है कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट है तो यह जो है आपका क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। और लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन जो होता है वन बाय एक्स होता है। तो इस तरह से यहाँ पर हमारा ये हो गया log tan e by x हो गया। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, एक लॉगरिथम का रूल है कि अगर लॉग ए बी रहे आपका तो one by log B A आप लिख सकते हैं। पहले जो मेन में था वो आपका बेस बन गया और जो बेस था वो मेन जगह पर आ गया, मतलब कि एक्टिव फॉर्म में आ गया। तो इस तरह से हम अगर यहाँ पर इसके बेस को चेंज करना चाहें तो ये हो जाएगा वन बाय जो इसका बेस है वो यहाँ पर चला आएगा, जो यहाँ पर है ये इसका बेस बन जाएगा, इंटू एक्स हो जाएगा। तो यही ऑप्शन हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर टू में। तो टू का जो आंसर हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। सी में आप देखिएगा कि ये ऑप्शन आपको मिलता है।
इसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। तो थ्री में हमारा दिया गया है y equal to e to the power one by x दिया गया है और यहाँ आपको d y by d x निकालना है। तो हम लोग जानते हैं कि अगर किसी भी नंबर पर पावर वेरिएबल आ जाए तो उसमें लॉग को यूज कर सकते हैं, लॉगरिथमिक रूल को यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम डायरेक्ट भी फंक्शन ऑफ फंक्शन के रूल को लेकर चल सकते हैं। जैसे e to the power कुछ भी रहे तो उसका e to the power one by x होता है डिफ्रेंशिएशन। अब वन बाय एक्स का डिफ्रेंशिएशन जो होता है आपका, यह होता है आपका एक्स पर पावर माइनस वन हो गया, माइनस वन इंटू एक्स पर पावर माइनस टू, यानी कि minus one by x square होता है वन बाय एक्स का डिफ्रेंशिएशन। तो इस तरह से हमको मिलता है e to the power one by x by x का स्क्वायर मिलता है। और याद कीजिए ये चीज़ जो है आपका d upon d x equal to x पर पावर माइनस वन रहे तो इसका डिफ्रेंशिएशन के लिए ये फॉर्मूला हमने लिखा है, उसी के आधार पर हमने इसको लिखा है। और यहाँ आपको दिक्कत हो रही है तो फंक्शन ऑफ फंक्शन को जाके पढ़ लीजिए, जिस पर हमने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है। तो ये ऑप्शन जो है आपको थ्री के बी में मिल जाएगा, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद फोर नंबर हम देखते हैं, यहाँ पर y equal to x पर पावर x दिया गया है और यहाँ पर आपको d y by d x को निकालना है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, दोनों साइड लॉग लेते हैं, तो लॉग x पर पावर x हो गया। अब जो भी पावर होता है ये लेफ्ट साइड में आ जाता है, तो x into log x हो जाएगा ये आपका। अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं आप, तो इसमें आपको क्या मिलता है, one by y d y by d x, है ना। इस तरह का डिफ्रेंशिएशन हमने बहुत सारा बताया है, यानी कि डेरिवेटिव यूजिंग लॉगरिथम बहुत सारा प्रॉब्लम बताया है। आप चाहें तो जाके चैनल पर सर्च कीजिए, आपको डिफ्रेंशिएशन का सेपरेट प्लेलिस्ट मिल जाएगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो कि u into we के फॉर्म में है तो x को कांस्टेंट रखेंगे, उसके बाद डिफ्रेंशिएट करेंगे हम लोग log x को, तो log x का डिफ्रेंशिएशन वन बाय एक्स होता है। फिर <clears throat> log x को कांस्टेंट रखेंगे और x का जो डिफ्रेंशिएशन होता है वो वन होता है। यहाँ x x आपका कट गया तो हमको मिला one by y d y by d x equal to one plus log x मिल जाता है। अब इस y को राइट साइड में लेके चले जाइए तो d y by d x equal to y into one plus log x हो जाएगा। अब इस y का जो वैल्यू है, y का जो वैल्यू है देख रहे हैं x पर पावर x है, इसको यहाँ पर रख दीजिए तो x पे power x into one plus log x आपका हो जाएगा। और ये ऑप्शन जो है आपको मिलता है b में, फोर का बी ऑप्शन जो है सही ऑप्शन है। उम्मीद करते हैं कि आप इसे समझ रहे होंगे। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव को हम इसी जगह सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर y equal to x पर पावर साइन x दिया गया है और d y by d x इसका आपको निकालना है।
आप जैसे ही लॉग लेते हैं लॉग y हो जाएगा और यह log x into sine x यहाँ पर चले आएगा पावर। अब ये साइन x जो है यहाँ से हटकर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा आपका। अब यहाँ देखते हैं कि यह u into we के फॉर्म में है और <clears throat> log y का डिफरेंशिएशन वन बाय वाई, अब फिर y को x के रेस्पेक्ट में करेंगे तो dy by D x हो जाएगा। अब साइन x को कांस्टेंट रखिए और log x का डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स लिखिए। अब फिर log x को कांस्टेंट रख की तरह ही रखिए, साइन x का cos x हो जाएगा। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसका एलसीएम x हो गया, ऊपर पे हमारा साइन x रहा और ये x इसके साथ भी मल्टीप्लाई हो गया, x into log x into cos x आपको मिलता है। अब ये चीज़ जो है dy by D x अगर आपको लिखना है तो ये y इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब क्या करना है, y का वैल्यू हमको रख देना है जो कि x sine inverse sine x पर पावर साइन x है और ये वैल्यू यहाँ पर आप रख दीजिए। तो ये ऑप्शन जो है आपको, ये ऑप्शन आपको दिखेगा सी में, है ना। तो यही चीज़ आपको कहाँ दिखेगा, सी में। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा <clears throat> ये सी हो जाएगा आपका। तो उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक के सॉल्यूशन को आप लोग समझ गए होंगे। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो इसके बाद हम लोग लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। तो सिक्स में देखिए दिया गया है y equal to x पर पावर रूट एक्स दिया गया है और इसमें आपको निकालना है dy by D x निकालना है। तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले दोनों साइड लॉग ले लेंगे। तो लॉग y और लॉग ये आपका x पर पावर रूट एक्स हो जाएगा। अब ये रूट एक्स जो है लेफ्ट साइड में आ जाता है, ये तो भाई लॉगरिथम का रूल है ये, अब इसमें आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर u into we के फॉर्म में, यहाँ log y, log y का जो डिफरेंशिएशन होगा one by y d y by d x हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर रूट एक्स को कांस्टेंट रखेंगे, log x का डिफरेंशिएशन वन बाय एक्स, और फिर प्लस लिखिए log x को कांस्टेंट रखिए और रूट एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है one by two root x होता है, यानी कि x पर पावर हाफ हुआ, और ये d upon D x यानी कि हाफ इंटू एक्स पर पावर हाफ माइनस वन, यानी कि one by two into x पर पावर माइनस हाफ, माइनस हाफ का मतलब हुआ कि one by two into x पर पावर हाफ हो गया, इसका मतलब हो गया आपका रूट हो गया, तो one by two root x होता है। अब इसको आपको क्या करना है, सॉल्व कर देना है। तो d y by d x equal to हम लोग लिखेंगे, यहाँ सबसे पहले देखा जाए कि ये रूट एक्स है, यहाँ पर एक्स है, तो एक्स का मतलब होता है कि दो बार रूट एक्स है ना, दो बार लिख दीजिए, इसका मतलब एक्स ही होता है। एक तो हमारा कट गया, इसके बाद रूट एक्स इसमें भी है और यहाँ भी है हमारा। अगर यहाँ पर एल तो यह रूट एक्स एलसीएम के तरह और टू भी एलसीएम में शामिल हो जाएगा। तो इस इसके ऊपर चला गया टू और यहाँ पर हमारा बच गया सिर्फ लॉग एक्स, और इसके बाद यहाँ जो y था नीचे में इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया। तो ये ऑप्शन आपको जहाँ दिखे, यानी कि x root x into two plus log x by two root x जहाँ दिखे वही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप देखिए इस सिक्स में जो है सी नंबर का आंसर जो है आपका करेक्ट है। इसके बाद हमारा सेवन नंबर, सेवन नंबर में y equal to e to the power है आपका साइन रूट एक्स दिया गया है। अब इसको हम डिफरेंशिएट करते हैं, सबसे पहले लॉगरिथम लेके भी कर सकते हैं, लेकिन इसको फंक्शन ऑफ फंक्शन पर लेके चलते हैं। तो e to the power कुछ भी हो भैया, उसका जो डिफरेंशिएशन होता है e to the power sine root x ही होगा। अब फिर डिफरेंशिएशन होगा आपका साइन रूट एक्स का डिफरेंशिएशन होगा। और साइन रूट एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है e to the power sine root x तो रहा ही, और साइन का डिफरेंशिएशन हमारा कॉस रूट एक्स हो जाएगा। अब फिर रूट एक्स का डिफरेंशिएशन होगा जिसका differentiation one by two root x होता है। तो देख लीजिए यही आपका आंसर हो जाएगा। इसको आप अच्छे तरीके से लिख देते हैं तो root e to the power root x into cos root x by आपको मिलता है टू रूट एक्स मिलता है, और ये चीज़ जो है आपको ऑप्शन नंबर बी में मिल जाएगा, यानी कि सेवन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यह आपका बी हो जाएगा। इसके बाद एट नंबर है, एट नंबर में एट नंबर में दिया गया है y equal to tan x पर पावर आपका कॉट एक्स दिया गया है। तो लॉगरिथम हम तभी यूज करते हैं जब वेरिएबल पर पावर हमारा क्या आ जाए, वेरिएबल आ जाए। तो यहाँ पर हम लोग लॉग y जब लिखेंगे तो ये आप ध्यान से देखिएगा, ये कॉट एक्स लेफ्ट साइड चला जाएगा, टेन लॉग टेन एक्स आपका ये हो जाएगा। अब ये u into we का फॉर्म हो गया। यहाँ पर इसका जो डिफरेंशिएशन होगा one by y d y by d x हो जाएगा, और कॉट एक्स हमारा कांस्टेंट रहा, और लॉग टेन एक्स का डिफरेंशिएशन, तो इसमें इसका डिफरेंशिएशन तो पहले लॉग टेन एक्स का वन बाय टेन एक्स हो जाएगा, और फिर टेन एक्स का डिफरेंशिएशन होगा जो कि हमारा सेक स्क्वायर एक्स होता है। अब फिर लेंगे प्लस, अब फिर लॉग टेन एक्स को हम लोग जो है क्या रखेंगे, कांस्टेंट रखेंगे। अब फिर उसके बाद कॉट एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे जो कि हमारा कॉसेक स्क्वायर एक्स होता है, माइनस में होता है। इसको क्या होता है भैया, यहाँ पर माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स होता है।
अब इसको देखिए, ये cot x by tan x है, तो टेन हमारा चला गया ऊपर, तो टेन जब ऊपर चला जाएगा तो कॉट ही हो जाएगा, तो ये भी हमारा कॉट स्क्वायर एक्स ही हो गया और ये हमारा सेक स्क्वायर एक्स हो गया। उसके बाद कॉट स्क्वायर एक्स को हम लिख सकते हैं क्या कि cos square x by sine square x लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारा माइनस आ जाएगा, कॉसेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा, और फिर लॉग टेन एक्स हो जाएगा यह। अब यहाँ पर देखिए कि ये चीज़ cos square x into sec square x one होता है, अब बाय साइन स्क्वायर एक्स है तो one by sine square x जो है आपका कॉसेक स्क्वायर एक्स हो गया, अब minus cosec square x into log tan x हो गया। अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसमें हम लोग कॉसेक स्क्वायर एक्स कॉमन ले लिए तो one minus log tan x हमारा बच जाता है। लेफ्ट साइड में देखिए one by y d y by d x भी है, तो यह d y by d x जो हो जाएगा ये वाई इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। जब इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, अब ये चीज़ जो है आप ऑप्शन में ढूंढ लीजिए, यही चीज़ आपको ऑप्शन में मिलेगा, ये आपको ऑप्शन नंबर सी में मिल जाएगा, यानी कि एट का जो है आंसर, सही आंसर आपका सी हो जाएगा। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर शुरू होता है नाइन। तो नाइन में हमको दिख रहा है y equal to sine x है और इस पर पावर जो है लॉग x दिया गया है, तो काम तो वही करना है हमको, लॉग दोनों साइड लगा देना है। तो लॉग इसमें लगाते हैं तो यहाँ पर देखिए लॉग x जो है यहाँ पावर के रूप में है, जो इसके पहले आ जाएगा, किसके पहले, लॉग साइन x के पहले, यही साइन x पे पावर ये लॉग x था, ये पावर जो है उठ के यहाँ चला आया लॉग लॉगरिथम लॉगरिथम के रूल के तहत। अब यह u into we के फॉर्म में हो गया। इसका जो डिफ्रेंशिएशन होता है one by y d y by d x होता है। इसके बाद लॉग x को कांस्टेंट रखेंगे, लॉग साइन x है तो इसका जो डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा वन बाय साइन एक्स, और फिर साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन कॉस एक्स होता है, बीच में प्लस डाल दीजिए, और फिर लॉग साइन एक्स जो है कांस्टेंट रख दीजिए कांस्टेंट की तरह, और लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन बाय एक्स होता है। अब देखिए cos x by sine x, तो इसको log x into cot x लिख सकते हैं। अब फिर देखिए कि यह log sine x sine x by क्या लिखेंगे, x लिख देंगे, और यहाँ से y जो है d y by d x equal to ये y यहाँ पर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब क्या करना है, यहाँ एलसीएम ले लीजिए x, तो यहाँ x भी आ जाएगा, log x भी आ जाएगा, cot x भी हो जाएगा, और यहाँ पर log sin x हो जाएगा। तो इतना सारा मेंबर्स जो है न्यूमरेटर में आ जाएगा, डिनोमिनेटर में x और y का जो वैल्यू है यही है, तो यहाँ पर sin x पर पावर हम लोग log x लिख देंगे, तो यही आंसर हो जाएगा। और ये ऑप्शन जो है आपको कहाँ मिलने वाला है, सी में मिलने वाला है।
इसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर टेन में, तो टेन में y equal to sine x पर पावर x दिया गया है हमारा। अब इसको हम लोग सॉल्व करने के लिए फंक्शन ऑफ फंक्शन को यूज करते हैं। तो यानी d y by d x जब लिखेंगे हम लोग तो यहाँ पर साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन जो होता है ये कॉस एक्स पर पावर x हो जाएगा। अब फिर यहाँ पर हमको डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा x पर पावर x का। अब थोड़ा देर के लिए अगर x पर पावर x को हम z मान लें तो ये हो जाएगा cos x पर पावर x तो रहा ही, d upon d x in z, z का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। अब z का डिफ्रेंशिएशन हम लोग निकाल लेते हैं। Z हमारा कितना है, x पे पावर x है, इसके दोनों साइड हम लोग log लेते हैं तो log z equal to x into log x हो जाता है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो one by z d z by d x equal to x को कांस्टेंट रखिए, log x का डिफ्रेंशिएशन वन बाय एक्स लिखिए, अब प्लस बीच में डालकर log x लिख दीजिए, अब फिर x का डिफ्रेंशिएशन तो वन होता है, ये दोनों कट गया। D z by d x का जो वैल्यू निकला आपका <clears throat> z into one plus log x मिल जाता है। अब z का वैल्यू आप यहाँ से रख दीजिए, ये x पर power x one plus log x हो जाता है यहाँ पर। तो इस तरह से हमको d z by d, d z by d x मिल गया और इसका वैल्यू हम लोग यहाँ पे रख देंगे। तो ये हो गया आपका cos x पर पावर x into x पर power x into one plus log x हो गया। ये चीज़ अब आप ढूंढ लीजिए किस ऑप्शन में है, तो ये चीज़ हमको मिलता है ऑप्शन नंबर बी में। और बी में ध्यान से देखिएगा, x पर पावर x पहले लिख दिया और cos x पर पावर x फिर बाद में लिखा और वन प्लस लॉग x को फिर बाद में लिख दिया। तो यही चीज़ आपको मिलेगा ऑप्शन नंबर बी में। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग यहाँ तक समझ गए होंगे। और कितना समझ में आ रहा है बच्चों, ज़रूर आप लोग अपने कमेंट में लिखिएगा कि आपको ज़ीरो परसेंट समझ में आ रहा है, टेन परसेंट समझ में आ रहा है, ट्वेंटी परसेंट समझ में आ रहा है, थर्टी परसेंट समझ में आ रहा है या हंड्रेड परसेंट समझ में आ रहा है। और मैं एक चीज़ बता दूँ कि अगर ten percent, twenty percent, thirty percent आ रहा है तो सबसे पहले आप जो है डिफ्रेंशिएशन का पूरा वीडियो मेरा देख लीजिए, ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है। अगर इससे ज़्यादा समझ में आ रहा है तो चलिए ठीक है, आप एवरेज में हैं और आप जो है आपको मैथ्स में दिक्कत बहुत कम ही होगी। तो चलिए इसी के साथ हम इस वीडियो को विराम देते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।